अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे वेबसाइट या WebPage speed के बारे में कि हम अपनी वेब पेज की स्पीड को कैसे टेस्ट कर सकते हैं यूजिंग गूगल, वो भी एब्सोल्युटली फ्री। वेब पेज की स्पीड टेस्ट करना ज़रूरी इसलिए होता है कि हमारी कोई भी वेबसाइट हो, ब्लॉग हो, ई कॉमर्स साइट हो या कुछ भी हो, उसको हम गूगल पे रैंक करवाना चाहते हैं। तो अगर उसकी स्पीड अच्छी होगी और यूज़र्स के लिए उसको आसानी होगी देखने के लिए, तो गूगल उसको जल्दी रैंक करेगा और जल्दी हमारी वेबसाइट जो है वो टॉप पेजेस में नज़र आए करे, करेगी। और साथ ही साथ जब कोई भी यूज़र हमारी वेबसाइट पर आएगा तो अगर वो लोड जल्दी होगी, उसकी स्पीड अच्छी होगी, तो वो ज़्यादा देर उस पर स्पेंड कर सकता है या उसको वेबसाइट अच्छी लग सकती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी वेबसाइट के लिए कि अगर स्पीड कितनी है, क्या है और क्या ऑप्शंस गूगल हमें शो करवाता है, हम ये भी देखेंगे। साथ ही साथ हम स्पेसिफिकली ये देखेंगे कि जो इमेजेस का फॉर्मेट है, क्योंकि सबसे जो हैवी चीज़ होती है वो हमारी इमेजेस होती हैं, उन किन फॉर्मेट्स को हम यूज़ कर सकते हैं, कैसे हम उनका साइज जो है उसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने गूगल पे या अपने किसी भी वेब ब्राउज़र पे जाना है और वहाँ पे जाके आपने PageSpeed लिखना है और आप इसको सर्च करें। तो सबसे पहले जो आपको लिंक नजर आएगा वो गूगल का लिंक होगा, developers dot google dot com then slash speed slash insight. अगर आप चाहें तो इस तरीके से इसे लिख सकते हैं, developers dot google dot com slash speed slash insight. नहीं तो ये गूगल का डेवलपर्स का लिंक आ रहा है, आप इसको ओपन करें और गूगल आपको अपने इस पेज पर ले जाएगा। यहाँ जिस भी वेब पेज की आप स्पीड टेस्ट करना चाहते हैं उसको डाल दें। लेट्स से मैं कहता हूँ कि मैं मोटिवेशन बीट डॉट कॉम इसको चेक करना चाहता हूँ, तो मैं इसको एनालाइज करूंगा। गूगल थोड़ा सा टाइम लगाएगा इसको एनालाइज करने में और हमें बताने में कि आपके वेब पेज की एक्चुअल स्पीड क्या है। प्रोग्रेस पूरी होने के बाद आपको ये गूगल डेवलपर का जो पेज है ये बताएगा कि आपके वेबसाइट की स्पीड क्या है। अब मज़े की बात यह है कि यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस हैं, एक मोबाइल और एक डेस्कटॉप। आप दोनों के व्यूज़ देख सकते हैं। फिल वक्त मोबाइल पे जो इस वेब पेज की स्पीड आ रही है वो 75 आ रही है, डेस्कटॉप पे 88 आ रही है, काफ़ी अच्छी है। अगर हम मोबाइल पे ही जाएं और इन स्पीड के नंबर्स को देखें तो इसका क्या मतलब है कि अगर 0 से 49 तक है तो इट मीन्स ये क्रिटिकल है, आपकी वेबसाइट बहुत स्लो है, आ, इसको मजीद ज़रूरत है तेज़ करने की। अगर 50 से 89 के दरमियान है इट मीन्स कि ये मीडियम है, बहुत तेज़ नहीं है, लेकिन एक अच्छी रेंज में आती है। अगर समवेयर अराउंड 80 प्लस भी आपकी वेबसाइट रहे तो समहाउ ये ठीक है। सबसे बेहतरीन जो लिमिट है वो 90 टू 100 है, विच मीन्स देन ये ग्रीन होगा और आपकी वेबसाइट जो है वो बहुत अच्छे से काम कर रही है। और ये डिफरेंस मोबाइल का और डेस्कटॉप का आपको बआसानी यहाँ पे नजर आ सकता है कि मोबाइल पे ये वेबसाइट 88 पे है और डेस्कटॉप पे 88 पे है और मोबाइल पे ये 75 पे है। अगर हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें तो जो भी आपका पेज नजर आ रहा होगा मोबाइल के ऊपर वो इस तरीके से आपको नजर आ रहा होगा, डेस्कटॉप का जिस तरीके से नजर आ रहा होगा वो आपको यहाँ पे शो कर देगा। साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो चीजें हमें समझ में नहीं आती कि ये क्या है, किस तरीके से हैं।
अगर आप एक्सपर्ट हैं और इन चीज़ों को समझते हैं तो आप यहाँ से आसानी समझ पाएंगे कि इन चीज़ों का क्या मतलब है। लेकिन अब थोड़ा सा नीचे अगर हम स्क्रॉल करें तो ये इस तरीके से दिखाता है कि इस तरीके से इसने आपकी वेबसाइट को लोड किया। और अगर हम नीचे आए तो ये पॉसिबल ऑप्शंस हैं जहां से आप अपनी वेबसाइट की स्पीड को तेज़ कर सकते हैं। सबसे पहली पॉसिबल ऑप्शन जो आपको दिखता है वो आपकी इमेजेस और इन तमाम चीज़ों के हवाले से देता है कि अगर हम इसको ओपन करें यहाँ से तो ये इमेजेस हैं जो हम मेरी वेबसाइट के ऊपर या मेरे वेब पेज के ऊपर काफ़ी हैवी हैं, और अगर मैं चाहूँ तो इनको स्लो या इनको छोटा साइज़ करके इनको अपनी वेबसाइट को तेज़ कर सकता हूँ। जो पॉसिबल इसके साइज़ है वो यहाँ पे बता रहा है और इसकी सेविंग आप कितनी कर सकते हैं इसको इसको रिड्यूस करके। और इसी तरह प्रॉपर्टी साइज़ इमेजेस अगेन वो उसमें इमेजेस ही आपको देगा कि ये इमेजेस हैं जो हैवी हैं, इनको आप चाहें तो आप रिड्यूस कर सकते हैं। एलिमेंटर या कोई प्लगइन्स अगर आप यूज़ कर रहे हैं उसका ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देगा। सी एस एस, जावा स्क्रिप्ट, इन सब की को लोड करने में अगर कोई टाइमिंग वो ले रहा है तो उसके हवाले से भी आपको यहाँ से ये आगाह कर देगा। और तमाम तर और चीज़ें जिनको आप बेहतर कर सकते हैं वो यहाँ पे आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देगा। अब कुछ चीज़ें इनमें से हमें समझ में आएंगी, कुछ नहीं समझ में आएंगी, लेकिन सर फहरिस्त जो चीज़ है वो है हमारी इमेजेस के हम अपनी इमेजेस को आ, कैसे छोटा कर सकते हैं। तो गूगल खुद ये कहता है कि आप WebP फॉर्मेट या A V I F format को यूज़ कर सकते हैं। WebP फॉर्मेट आप इमेजेस के लिए यूज़ कर सकते हैं और A V I F format आप अपनी वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हैं जो आपने अपने वेब पेज के अंदर डाली हुई हैं। ये रिकमेंड नहीं करते कि आप PNG या JPG के फॉर्मेट में डालें, बिकॉज उसकी वजह से ये इमेजेस काफ़ी हैवी हो जाती हैं। अब हम चेक करते हैं कि अगर हम अपनी किसी भी इमेज को WebP फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे कन्वर्ट करेंगे और कन्वर्ट करने के बाद साइज़ क्या होगा, क्या उसकी पिक्सल्स ख़राब होंगी, क्या पिक्चर्स ख़राब होगी या नहीं होगी या क्या होगा। तो आपने सिंपल गूगल पे जाना है और अभी ये हम फॉर रिकॉर्ड ये देख लेते हैं कि ये स्पेसिफिक इमेज है और इसका साइज़ यहाँ पे 811 किलोबाइट्स आ रहा है। अगर हम इसको आप गूगल पे जाएं और आप लिख दें let's say PNG to WebP, या आपकी जो भी फॉर्मेट हो, JPG हो, कुछ आप उसको क्लिक करें। बहुत सारे ऑनलाइन कन्वर्टर्स आपको मिल जाएंगे, आप किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। स्पेसिफिकली मैं किसी के बारे में नहीं कह रहा, आप किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम इसको खोलें तो उसका कुछ इस तरीके का लेआउट है, बहुत सारी ऑप्शंस हैं आपके पास यहाँ पे। इसको अगर हम ओपन करें सेकंड वाले को तो इसमें भी हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं। कुछ यहाँ पे आप, आप अपनी इमेज डालें और आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दिस थर्ड वन, इसको आप खोल सकते हैं। कुछ जो आपकी जो कन्वर्टर्स हैं फ्री होते हैं, कुछ आपको लिमिटेड नंबर्स देते हैं कि आप पाँच दस इमेजेस कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके बाद आपको पे करना पड़ेगा। तो जो आपको चूज़ अच्छा लगे आप उसको चूज़ कर लें। फॉर एग्जांपल हम इसमें आते हैं और हम अपनी इमेज को चूज़ करते हैं और ये हमारी इमेज है जो हमारी वेबसाइट पे अभी एट हंड्रेड एंड इलेवन किलोबाइट्स की आ रही थी। एक्चुअल साइज इसका वन पॉइंट वन एम बी है, eleven hundred sixty four kilobytes. Size ratio की वजह से, साइज छोटा बड़ा होने की वजह से वेबसाइट के ऊपर इसका साइज छोटा आ रहा था। अब हम इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको ओपन करते हैं यहाँ से अपलोड करते हैं। थोड़ा सा ये टाइम ले सकता है अपलोड करने में depending on your internet speed and all that. जितनी बड़ी आपकी फाइल होगी उतना ये टाइम आपके साथ ले सकता है। चूँकि ये इमेज है इसलिए हम इसको WebP फॉर्मेट पे कन्वर्ट कर रहे हैं। अगर वीडियो होती या ऐसी कोई चीज़ हमने अपनी वेबसाइट पर डाली होती तो हम उसको AVIF फॉर्मेट में कन्वर्ट करते हैं। अब ये हमें दिखा रहा है कि आपकी करंट इमेज जो है वो ये है, इसका करंट साइज ये है, इसकी रेशो पिक्सल्स जो है इसका साइज ये है। और अगर मैं convert to PNG to WebP पे क्लिक करता हूँ तो ये मुझे कन्वर्जन के बाद फोटो दिखाएगा कि आपकी फोटो कुछ इस तरीके की होगी। तो अगर हम देखें बज़ाहिर हमें कोई चेंज इसके अंदर नज़र नहीं आ रहा, बिकॉज इसने बहुत खूबसूरती से इसके साइज़ को छोटा किया है, लेकिन इसके पिक्सल्स को, इसकी रेशियो को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करके इसने रखा हुआ है। तो आपकी पिक्चर बहुत अच्छे ही तरीके में रहेगी, थोड़ी बहुत चेंजिंग उसके अंदर आएगी, थोड़े बहुत कलर्स का डिफरेंस आएगा, ऑब्वियसली साइज छोटा हुआ है तो वो थोड़ा बहुत आएगा। हम स्क्रॉल करते हैं नीचे और देखते हैं कि फाइल का साइज अब हमारा 50 के बी हो गया है। 95.7% हमने अपने साइज को सेव कर लिया है, सिक्योर कर लिया है, विच मीन्स कि जो हमारी इमेज वेबसाइट के ऊपर 811 के बीज की आ रही थी, अब वो सिर्फ 50 के बीज की आ सकती है। तो अब हम इसको यहाँ से सेव कर लेंगे, हमारी ये फोटो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी, इसका साइज पिक्सल सब कुछ चेंज रहेगा। आप इसी तरीके से तमाम तरह अपनी पिक्चर्स को चेंज कर सकते हैं, डिफरेंट कन्वर्टर्स आप यूज़ कर सकते हैं, उनको यूज़ करें, इन सब में चेंज करें। और जो पॉसिबल ऑप्शंस आपको गूगल यहाँ पे दे रहा था कि ये इमेजेस आपकी वेबसाइट पे जो है ये तमाम तर हैवी हैं, इनमें ये ऑप्शंस आप सेव कर सकते हैं, तो उन तमाम ऑप्शंस को आप सेव करें और उसके बाद आपकी वेबसाइट की स्पीड काफ़ी हद तक जो है वो बेहतर हो जाएगी। इमेजेस के हवाले से उसमें कोई मसला नहीं आएगा। तो ये था तरीका कि किस तरीके से अब आप अपने वेब पेज की स्पीड को टेस्ट कर सकते हैं मोबाइल पे, साथ ही साथ डेस्कटॉप पे, और कैसे हम अपनी इमेजेस को google friendly फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम।